आप सभी का स्वागत है CUCCESS KEY98 के चैनल के ऊपर। सुबह का 8 बज रहा होगा जब आप वीडियो देख रहे होंगे और इस वीडियो में कवर करेंगे 31 जनवरी के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और आज महीना का लास्ट दिन है और आपको मैं बता दूं, कल रात को मैंने पूरा कैलकुलेशन किया, जनवरी के महीने में मैंने आपका जो समय बर्बाद किया है करंट अफेयर में वो साढ़े पांच घंटा के लगभग, ठीक है, इससे कम ज्यादा आपका समय बर्बाद नहीं किए। और इस साढ़े पांच घंटा में जितना क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम के लिए चाहिए वो पूरा करवा दिए। और इस जनवरी का पूरा करंट अफेयर का PDF आपको दे देंगे, प्लस PDF तो पूरा जनवरी भर का देंगे, लेकिन इस जनवरी में भी सी, जनवरी में से भी ऐसा क्वेश्चन बनता है जो डायरेक्ट एग्जाम में हिट करेगा। उसमें मानकर चलो करवाए तो आपको 330-40 क्वेश्चन है, 150 क्वेश्चन जरूर वैसे हैं जो एकदम एग्जाम में हिट करने लायक है। तो ये PDF भी दे देंगे, ये PDF भी दे देंगे। साढ़े पांच घंटा से बर्बाद किए 31 दिन में। और आप सोच लो कितने सारे बच्चे साढ़े डेली एक घंटा डेढ़ घंटा पढ़ रहे हैं, तो कितना घंटा आपका हम बचाए हैं करंट अफेयर में। और बोलते हैं डेली 10 मिनट 12 मिनट पढ़ो, और ये बर्बाद भी नहीं किए। मैं क्या बोलता हूं, मेरे जब क्लास देखते हो ना, ब्रश कर लो या मुंह धो लो या कुछ काम कर लो, क्लास देख लो, करंट अफेयर हो जाएगा। और ऐसे हो जाएगा कि क्वेश्चन आपको दिमाग में छपने लगेगा एक एक गो। पढ़ना ऐसी है करंट अफेयर, करंट अफेयर को बहुत सीरियस लेकर नहीं पढ़ना है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन बनता, बनता हुआ आया है पिछले 6-7 साल से जितना पढ़ाए हैं, फिर बनेगा 24 में, ठीक। चलो क्लास को स्टार्ट करवाते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने जो आपके एग्जाम में बनने लायक है वो है, टेलीकॉम प्रमुख रिलायंस जियो ने भारत में 5G इनोवेशन लैब स्थापित करने के लिए किस कंपनी के साथ हाथ मिलाया है, ये पूछ रहा है। जो रिलायंस जियो कंपनी है ना, 5G इनोवेशन लैब लेबोरेटरी जो है वो स्थापित करेगी भारत में, किस कंपनी के साथ मिलकर? वन प्लस, ऑप्शन नंबर हमारा डी, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, यहां पर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, निर्मला सीतारमन 1 फरवरी को बजट जो है वो आता है हर साल, आप सभी को पता है। 1 फरवरी 2024 को पूर्व पीएम मोरारजी देसाई के साथ अपने रिकॉर्ड की बराबरी करने के बाद निर्मला सीतारमन अपना छठा सीधा बजट पेश करने वाली दूसरी वित्त मंत्री बन जाएगी। यानी लगातार 6 बजट पेश करने वाले जो वित्त मंत्री थे इससे पहले मोरारजी देसाई थे, वही मोरारजी देसाई 1978 वाले जिन्होंने पंचवर्षीय योजना को 2 साल के लिए स्थगित किया था, जिसको बोलते हैं रोलिंग प्लान, ठीक है, आपको करवाए हैं ना, सब नोट्स में मिल जाएगा। अब उनके बाद लगातार 6 बार बजट पेश करने वाला वित्त मंत्री कौन बन गया है बाबू? तो निर्मला सीतारमन। आंसर क्या होगा? छह बार, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? टाटा समूह और यूरोप एरियो स्पेस कंपनी एयरबस, यानी टाटा समूह, टाटा कंपनी और एयरबस, ये दोनों मिलकर भारत में कौन सा नागरिक हेलीकॉप्टर बनाने के लिए हाथ मिलाए? सीधा क्वेश्चन है। जो टाटा कंपनी है और जो एयरबस कंपनी है, ये दोनों मिलकर एक नागरिक हेलीकॉप्टर बनाएंगे, इसके लिए दोनों ने हाथ मिलाया है। उस हेलीकॉप्टर का नाम क्या होगा? तो एच वन ट्वेंटी फाइव, यानी एच एक्स एक सौ पच्चीस। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर? तिरसठवां केंद्र भूवैज्ञानिक प्रोग्रामिंग बोर्ड की बैठक जो है वो किस शहर में आयोजित की गई है, ये आपको बताना है। Sixty third, sixty third central geological programming board meeting was held in which city and this answer is Bhopal में हुआ है। भोपाल कहां पड़ता है? मध्य प्रदेश में। लगभग लगभग जितने लोग भी सुबह आठ बजे क्लास देखते हैं, एक एक बच्चा को हर राज्य के बारे में याद होना चाहिए। मैं बोल दूं कि भोपाल में कितना लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, जिला स्थापना दिवस आपके मुंह के ऊपर याद होना चाहिए। मैं डेली करवाता हूं बाबू, जिस राज्य से क्वेश्चन बनता है उस राज्य का तो मैं याद करवाता ही कराता हूं। कुछ नहीं तो मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात तो याद ही करवा दिए। कैसे भैया याद नहीं करवाए? ईमानदारी से बोलो, सुबह आठ बजे का देखते हो तो सबको याद होगा भैया। मध्य प्रदेश, गुजरात कितना बार बताएं, आंध्र प्रदेश, इन तीनों राज्य में जो राज्यसभा सीट है भैया वो ग्यारह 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 है। ठीक, उसके बाद जो लोकसभा सीट है भैया यहां पर उनतीस है, यहां पर छब्बीस है, यहां पर पच्चीस है भैया। ठीक, यहां पर जो विधानसभा सीट है भैया वो है आपका दो सौ तीस, यहां पर एक सौ बयासी, यहां पर एक सौ पचहत्तर। ये याद नहीं करवाएं, याद हो जा रहा है बाबू, सिर्फ देखो आप सभी। यहां के मुख्य न्यायाधीश कौन है? आरवी मलिमत, मंगू भाई सी पटेल यहां के जो है राज्यपाल है। मोहन यादव नई नियुक्ति हुई थी मामा के बाद ऐसे मुख्यमंत्री। तिरपन जिला पड़ता है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को गठन हुआ था आपका। अगला क्वेश्चन, भारत और सऊदी अरेबिया के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सादा तनिष्क। अच्छा ये बाबू याद रखिएगा, पहली बार जो है ना भारत और सऊदी अरेबिया के बीच में एक अभ्यास का आयोजन हुआ है, जिस अभ्यास का नाम है साडा तनिष्क। इस अभ्यास का कौन सा संस्करण उनतीस जनवरी से दस फरवरी तक राजस्थान के बीकानेर में, कहां पर? राजस्थान के बीकानेर में आयोजित होगा। तो मैंने बताया ना पहली बार हो रहा है, यानी फर्स्ट एडिशन, पहला संस्करण का आयोजन होगा। तो साडा तनिष्क जो है वो किस दो देशों के बीच का अभ्यास है? तो भारत और सऊदी अरेबिया। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? ऑस्ट्रेलियन ओपन। ये तो क्वेश्चन बाबू एग्जाम का हॉट क्वेश्चन है। कौन जीता इस बार? भैया जानिक सिनर। कहां के हैं? इटली वाले भैया।
ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। किसको हराकर बाबू? भैया क्या नाम है उनका, रसिया वाले डैनियल मेडवेडेव को हराकर, ठीक है, याद रखिएगा। जैनिक सिनर जो है इस बार का चैंपियन बने हैं और मतलब मैच गजब हुआ। आपको पता है कोई चार ग्रैंड स्लैम होता है, एक तो Wimbledon, US Open, French Open और ऑस्ट्रेलियन ओपन, और हर ग्रैंड स्लैम में कम से कम खिलाड़ी को तीन सेट जीतने का आवश्यकता होता है, तब जाकर वो मैच जीतेगा। स्टार्टिंग के शुरुआत के दो सेट ये हार चुके थे, कोई उम्मीद नजर नहीं आ रहा था, लेकिन बाद में लगातार तीन का तीन सेट जो है वो बंदा जीत गया। आप समझ रहे हो कहां से कहां बाउंस बैक किया है। तो ओमेन्स मेंस में कौन जीता है? जैनिक सिनर, इटली वाला। अब ओमेन्स की बात करना बाबू, देखो यहां पर यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है, क्योंकि रोहन बोपन्ना भारत के लिए गर्व की बात है बाबू, बहुत दिन के बाद, मतलब बहुत दिन के बाद हम लोग टेनिस में अगर नाम जानते हैं किसी खिलाड़ी का भारत में तो कौन है? आप बोलेंगे लिएंडर पेस भैया, महेश भूपति भैया, या फिर ओमेन से बोलेंगे तो सानिया मिर्जा भैया, यही नाम जानते हैं हम लोग ना। रोहन बोपन्ना भी है, लेकिन रोहन बोपन्ना इस बार तिरालीस साल की उम्र में ऑस्ट्रेलियन ओपन जीते हैं आपका डबल्स में। तो मेंस डबल का पुरस्कार कौन जीता है इस बार? तो रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यूस एबडेन, ये याद रखिएगा डबल वाला। ओमेन्स का तो ओमेन्स सबको पता था भैया, जब वो बाहर हो, क्या नाम है उनका, इगा स्वेटिक, जब इगा स्वेटिक बाहर हो गई तो लगने लगा कि इस बार यही जीतेगी। तो इस बार का चैंपियन कौन है ओमेन्स में? अरीना साबालेंका, ठीक है। अगला ओमेन्स में कौन जीते देख लेना, मिक्स में कौन जीते देख लेना, इंपॉर्टेंट नहीं है उतना, लेकिन देख लेना आप सभी। और क्या बोल रहा था मैं, सुमित नागाल, ये भी बहुत बड़ा बात है, इस बार ऑस्ट्रेलियन ओपन में क्वालिफाई किया इंडिया का बंदा और पहला मैच जीता भी सिंगल में, ये भी बहुत बड़ी बात है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, अगला क्वेश्चन है टेस्ट क्रिकेट में 27 साल के बाद किस टीम ने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराया, वो भी गब्बा में, वेस्ट इंडीज, वो भी वो टीम जिस टीम से जो क्रिकेट जानकार है ना, अगर 10 लोग बैठे हैं, 10 लोगों से पूछोगे ना, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया को जो वेस्ट इंडीज टीम गई है ये टीम हरा सकती है ना रॉबन पावल, ना जॉनसन चार्ल्स, ना पूरन, ना रसल, ना नारायण, ना हुसैन, कोई नहीं, ना ब्रैंडन किंग, कोई खिलाड़ी नहीं, सब नया खिलाड़ी गया था खेलने वेस्ट इंडीज में, वेस्ट इंडीज का, वो भी ऑस्ट्रेलिया में। भाई मैच हरा दिया ऑस्ट्रेलिया को, आप समझ रहे हो, ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया को 27 साल के बाद वेस्ट इंडीज ने हराया है। और जो वेस्ट इंडीज क्रिकेट के जो महान दिग्गज प्लेयर है वर्ल्ड के, ब्रायन लारा, वो रो दिए। आपने वीडियो देखा होगा क्रिकेट प्रेमियों में, तो रो दिए वो मैच देखने के, जीतने के बाद। और सबसे बड़ी इस मैच में बहुत कुछ था, सीखने के लिए बहुत कुछ है। शमार जोसेफ जानते हैं कौन है? ये ऐसा खिलाड़ी है ना जिसके घर में ब्लैक एंड व्हाइट टीवी है, शादी हो चुका है, बहुत गरीब है, 18 तक मतलब क्रिकेट का सी भी नहीं मालूम था, मालूम था, देखते थे ब्लैक एंड व्हाइट टीवी में, कोई फैसिलिटी नहीं। ये बंदा टेस्ट में एक दिन पहले क्या हुआ ना, इसका पैर का जो टो होता है ना, अंगूठा टूट गया, मिचेल स्टार्क बॉलिंग का तोड़ दिया। अगला दिन बंदा बॉलिंग करता है और सात विकेट लेता है उस विकेट पर, और बोलता है अपने कैप्टन को, मेरा पैर का चिंता मत करिए, जब तक ऑस्ट्रेलिया का पूरा विकेट नहीं गिर जाता, मैच खत्म नहीं हो जाता, हम बॉलिंग करेंगे, मेरा पैर का चिंता मत करिए। वो टूटे हुए अंगूठे से बॉलिंग करता है और वेस्ट इंडीज को मैच जिताता है। बहुत कुछ था मैच में सीखने के लिए, नहीं बता रहा हूं तो रोंगटा खड़ा हो रहा है मेरा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम सभी। भारतीय सेना में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सूबेदार का पद पाने वाली पहली महिला कौन बनी है? प्रीति रजक। ये क्वेश्चन याद रखिएगा आप सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है यहां पर, किस एक्ट्रेस को जॉय अवार्ड 2024 में, ये सऊदी अरेबिया में हुआ था, यहां पर आप सभी को ऑनरी एंटरटेनमेंट मेकर अवार्ड सम्मानित किया गया आलिया भट्ट को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन Current Affairs का था तो करवा दे रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोला है, इस वर्ष 24 में कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार दिया गया है? 132। और एक बात, जो मेरा नोट्स लिए ना बाबू, आप लोग बहुत लोग नोट्स सही तरीके से पढ़ नहीं रहे हो। अगर आप मेरा नोट्स लिए हो एप्लीकेशन से, तो आपको बता दूं, जितने लोग भी देख रहे हैं, जो आप नोट्स लिए हो, स्ट्रैटेजी या टॉपिक तो दिए ही है आप सभी को, तो 3600 नोट्स का क्वेश्चन है ना बाबू, इसको आप पढ़कर खत्म करो। मैं ईमानदारी से बोल रहा हूं, आपको सीरियस नहीं लग रहा होगा। पचास हजार दुनिया भर किताब पढ़ने से पहले आप इसको खत्म करो। 24 में क्वेश्चन भर भर कर बना। आप सिर्फ चौथा पार्ट खोलोगे ना, जिसको मैंने दिया है बेस्ट पार्ट, वो पार्ट को जब पढ़ोगे तो लगेगा भैया कितना सारा क्वेश्चन पिछले दो साल में इससे बना है। आ, लेकिन मैं बोलता हूं चारों पार्ट पढ़ना, छत्तीस सौ क्वेश्चन है, और पढ़ने में आप चाहो तो पंद्रह दिन में पढ़ लोगे आप सभी, क्योंकि इसमें से पचास परसेंट क्वेश्चन का आंसर आपको मालूम होगा। कॉमन क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में आ रहा है, तो इसको खत्म करो पहले। इसको खत्म करोगे तो आपको लगेगा भैया कहीं ना कहीं जीके का बहुत सारा बोझ कम हो रहा है, ठीक है। इसमें आपको फोर्थ पार्ट में पद्म अवार्ड को लेकर बहुत कुछ जानकारी दे दी है, चंद्रयान, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री, बहुत कुछ डाल दिए, गौतम बुद्ध बहुत कुछ डाल दिए फोर्थ पार्ट में, ठीक है। तो अभी इसका PDF जो है क्लास का, इस क्लास का टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर देंगे, आप सभी को टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, जिसका नाम है CUCCESS KEY98, डाउनलोड कर लीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। अपना ख्याल रखिएगा, मम्मी पापा का ख्याल रखिएगा और देश का ख्याल रखिएगा, और मेरे लिए दुआ कीजिएगा। जय हिंद।